और कुछ इस तरह से लंबे बले पॉड़ भी है जो आपको क्रंची लगेगा लेकिन अंदर से देखें इस तरह से हैं यह भी अथे हैं सॉप है वेकर स्मूपी है देखिए यह है कुछ है कि मैं आपको दिखाती हूँ यह और सॉसर में तो आपने यह देखा ही है यह सॉसर जो है फुल स्मूपी है और यह आपको ज्यादा मुझे नहीं लगता हार लगेगा फिर भी मैं आपको एक तोर के दिखाती हूँ इसका अंदर से क्या है आप देख लिए देखिए देखिए यह अंदर से ऐसे है और बाहर से ऐसे है यह स्टॉक इतना ही है यह दिया आप देख रहे हैं यह सॉप्ट है एकडम और यह सॉसर है और स्लेट पेंसिल वाला जो सॉसर है वो भी कच्छे मिट्टी में सुपर स्मूकी में अबलेबल है यह दिया बहुत सॉप्ट है यह अभी अबलेबल है और सॉसर में इस तरह के कच्छे मिट्टी के स्मूकी में हंडी है ग्लास है छोटे-छोटे पेबल पॉट है सब हैं यह है आपका बाकी का स्लेट आइटेम मैं दिखा देती हूं यह है ब्लैक बार्ट और ब्लाक स्टोन में ड्रेड स्टोन में मैंने आपको इस तरह के स्क्वबार दिया है और यह 1 स्टोन आपको दिया है जो आप देखिएगा यह बहुत अर्दी स्टॉक है इसलिए और यह जो आपको दिया ऑँ गिंग साइज में है यह आपकी सारे पाचकेजिका और यह आपके वाइट ब्रोकन, इस तरह के बीग साइज में था, तो मैंने आपको बिक साइयद में देदिया यह देख लीजिये, यह बाकी का साइ्ज आप मेरे हाथ में देख लीजिये देखिए यह बहुत अर्दिस टॉक है वाइट ब्रोकन मैंने पिछले बार वीडियो भी बनाया था यह टू के ज़िए आपका वाइट ब्रोकन है देख लीजी इसको यह है इसका बजन देख लीजी देखिए यह आपके पूरे पहली यह है 3 kg कच्चे मिट्टी का पॉट जिसमें यह सॉसर है यह सॉसर भी है यह थोड़ा मोटे है तो मैंने इसको भी दिया है कि क्योंको थीक पसंदा रहा था यह लंदे गले वाले पॉट है यह आपके मीनी गुलाथ है कच्च मिट्री में अभी यह यह आप लगी है यह है आपके ठीक बिक साइज ठीक लेकिन स्लाइटली स्मोकी हाप बेक तो इसमें भी हमें इस तरह के पॉट है जो ठीक में होत बनते है देखिए इसका टेक्च्चर भी बहुत ठीक है तो मैंने इसमें आपको यह भी मिक्स करके दिया है यह पाणी में डालने से अगर आप हाथ से मस लेंगे तो यह पूरा पेस्ट बन जाएगा यह आपके कच्चे मिट्टी का थ्वीकेजी का है मैं दिखा देती हूँ देखिए यह हंडी है और इसके अंदर मैंने दो चार पीस गुलब डाला है और इस तरह के स्मॉल हंडी भी है यहापे देख लिए यह स्मॉल हंडी यह आपके पूरा 3 केजी का कच्चे मिट्टी का पॉट है इस सौसर है यह पानी में डालेंगे पूरा मेल्ट हो जाएगा यह आपका पार्सल है देख लिजिए गुलक है हाप बेक एक साइट से थोड़ा स्मॉकी है और नीचे देखिए थीक क्ले पॉट है यह भी थोड़ा हाप बेक और स्लाइटली स्मॉकी है यहां पर है आपका पेबल पॉट यह है हंडी और यहां पर वाइट स्लेट आइटेम सभी सौफ में है जैसे ट्राइंगल है बार यहां पर है चिप्स ग्रूप्स और यह आपका बार एक सैंपल है देखिए आपका पार्सेल थीक कोलकता क्ले पॉट वन केजी है और पेबल पॉट हंडी मीनी पॉट लंबे गले वाले पॉट सभी मैंने दिया है और यह है थीक क्ले पॉट लिटल स्मोकी हब बेट यहां पर देखिए सौसर है यह सभी आपका फोर केजी मैंने एक बिक साइस गुलक भी दिया है यह आपका रेट क्ले और यहां पे है थीक स्लेट पेंसिल रेट वाला यह पूरे सारे पांच केजी का पार्सल है देख लीजे जिसका प्राइज है एठंट डेट यह आफर वाला पार्सल इस पार्सल के अंदर क्या और किस तरीके से चीजें आई है तो मैं सिंगल ही हूँ तो मैं इसको उपन करूंगी उसके बार फिर आपको दिखाते हैं इसमें क्या है तो मैंने अभी इतना ओपन कर लिया है अब नेक्स्ट देखते हैं कि वान हैंड से बहुत मुश्किल होता है इसको ओपन करना भी मैं सोच रही थी थोड़ा शॉट वीडियो बना लेती तो ज्यादा बेटर रहता बट वेरी टॉफ सिंगल हैंड सो पैकिंग तो अब तक बहुत अच्छी है बाहर भी था एक बॉक्स है अब सेगिंड बॉक्स निकालती हूं मैं तो मेरे को अपने दोनों हाथ यूश करना पड़ेगा सो मैं इसको निकाल के दिखाती हूं इसके बन आए थिंग यह बॉक्स नहीं है यह ऐसे ही निकल जाएगा ओ वाव ग्रेट सो काफी चीजें मैंने ओर्डर करके मंग आई थी यह डिजायर मार्ट से तोस्टेड नाको मच टाइनी क्लेपोट मुझे इसका नाम नहीं पता इतिंग यह ग्रूप्स के लाता है यह पता है अबर ध्यान नहीं है सो देखते हैं क्या है और यह पंजाब की खाने वाली मिट्टी है इतिंग सो नहीं क्लेपोट प्रॉपली ओपन करूंगी तभी एक वीडियो बनाओंगी तब दिखाएंगे मुल्तानी मिट्टी सॉसर और यह मरें क्लेएंग मैंने सोचा कुछ नहीं ट्राइब कराजाएं यह बर्फी है कुछ न्यू है मतलब मिट्टी वाली बर्फी करके कुछ है अभी नाम इपसेट नहीं ध्यान है मुझे और यह सैमी रोस्टेड नाकुमट